तो दोस्तों जब भी मैं यहाँ पर कोई भी निया वीडियो है या निया कॉंटेंट ला रहा हूँ आप लोग उन वीडियोस को देखते नहीं हो स्रित 30 वीव, 40 वीव, 50 वीव ऐसे वीव जाते हैं तो मतलब क्या है आप लोग को सिर्फ सैमसंग का जेटू 2016 और जेटू प्रोफोन का वीडियो चाहिए भले ही वो फोन डेड़ साल पुराना है उसके उपर मैंने डेड़ सो से भी जादा वीडियो बना चुका है अलग अलग टॉपिक को कवर करके अब कौन सा टॉपिक कवर करूं भाया मतलब आप लोगों को कुछ नया सीखने को भी नहीं चाहिए सिर्फ जेटू 2016 और जेटू प्रोफोन तो आप लोग कॉमेंट करो ठीक है क्योंकि मैं यहाँ पर थक चुका हूँ नया नया कुछ भी नया नया जनकारी देखता हूँ इतना मैनत से वीडियो बनाता हूँ उपर से लाइक से ज़्यादा डिसलाइक आ जाते हैं खेर वो सब उससे मुझे मतलब नहीं है तो यार आप लोगों को देखना है आप लोग बताओ कॉमेंट में कैसा वीडियो चाहिए तो वो ऐसा वीडियो हम यहाँ पर बना के देंगे भले वो जेटू 2016 हो जेटू प्रो फोन हो वही चीज बार बार बना के आप लोग को देंगे क्योंकि आप लोगों को तो कुछ नया सीखना ही नहीं है जब भी हम कुछ नया डालना कोई देखता ही नहीं है बताइए मतलब हद होता है मतलब एक तरीके से जब भी कुछ नया आता है तो कुछ नया सीखने को आपको मिलता है लेकिन आप लोगों को वो सीखना नहीं है मुझे तो यही लगता है तो भाई लोग बस सिंपल कह रहा हूँ, जिसको जिस टॉपिक के उपर वीडियो चाहिए, नीचे कॉमेंट करो, बताओ, सैमसंग का J2 2016 या कोई और टॉपिक, यह भी नहीं है, मैं सैमसंग के और भी नएन ऐफोन का भी वीडियो कवर किया, उस पे भी जादा व्यूज नही से, सिरिफ J2 2016 और J2 Profound, कहो तो हर वीडियो के थमनेल में भी यही मैं डाल दूँगा, तो वही आप लोग देखो, जब आप लोगों को वही चाहिए, तो सिंपल है, नीचे कॉमेंट करो कि इस वीडियो के उपर आपको, मतलब कि इस टॉपिक के उपर आपको वीडियो चा झाल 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 झाल